दोस्तों, मैं Vikas Kohli यूट्यूब पे लेके आया हूँ tennis के regarding post match analysis. आज ये मेरी दिन की सेकंड वीडियो, जो आज वीडियो पे बताने जा रहा हूँ वो पोस्ट मैच है Daniil Medvedev versus Felix Auger Aliassime में। Daniil Medvedev रशिया के प्लेयर हैं, बहुत बढ़िया प्लेयर है, अभी रिसेंटली grand slam चैंपियन भी बने। और दूसरी Felix Auger Aliassime बहुत बढ़िया प्लेयर हैं, अभी रिसेंटली उन्होंने क्वार्टर फाइनल पहले भी खेला था, एक बार सेमीफाइनल में भी पहुंचे थे। Felix Auger Aliassime प्रदर्शन अच्छा करते आ रहे हैं और रिसेंटली उन्होंने जो मोस्ट इलिटेड पर्सन है स्पोर्ट्स में, टेनिस में, रॉजर फेडरर को भी हाले ओपन में उन्होंने हराया था। तो प्रदर्शन फेलिक्स बढ़िया करते जा रहे हैं और इस मैच में भी उन्होंने बहुत बढ़िया प्रदर्शन किया, बट वो इतना बढ़िया प्रदर्शन नहीं कर पाए जितना वो उन्होंने शुरू के मैच मैच में अपना किया था, वैसा जलवा वो नहीं बिखेर पाए। और Daniil Medvedev ने क्या मैच खेला, शुरू में वो फॉर्म में नहीं थे या फेलिक्स ज़्यादा अच्छा खेल रहे थे, उसके बावजूद उन्होंने थर्ड सेट में जो धीरे धीरे अपना प्रभाव डाला, फोर्थ फाइव सेट में और ज़्यादा डाला, पाँच सेट तक चला। ये भी देखा जाए इस बार हमारा क्वार्टर फाइनल काफ़ी जो सेट्स हैं वो पाँच पाँच बार दिया, जैसे राफा नदाल का भी पाँच बार दिया था, मैट्यू बेरेटिनी का भी पाँच बार दिया था, और सिर्फ स्टेफनो सिसिपास ही हैं जो वो जिन्होंने तीन सेट में ख़त्म कर दिया। और इस बार देखा जाए ये भी Daniil Medvedev का भी पाँच बार दिया सेट, पाँच सेट तक। जो पहला सेट था वो भी बहुत बढ़िया रहा, सारे सेट एकदम बढ़िया रहा है क्योंकि ये मैच भी बहुत लंबा हुआ है, चार घंटे बयालीस minute, four hours forty two minutes तक ये मैच हुआ है। तो एकदम बॉडी कम्प्लीटली ड्रेंच हो गई होगी फेलिक्स की भी और Daniil Medvedev की। खासकर Daniil Medvedev को ज़्यादा रिकवर करना पड़ेगा क्योंकि Daniil Medvedev का ये इसके बाद वो सेमीफाइनल भी है स्टेफनो सिसिपास से, rematch of Australian Open 2021 semifinal. दोस्तों अब बढ़ते हैं Post Match Analysis पे। उससे बढ़ने से पहले एक बार आपको बता देना चाहूँगा कि जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पर जाकर नोटिफिकेशन बेल को क्लिक कर लो ताकि सारी की सारी दोस्तों आपको अपडेट्स मिल सके। अब बढ़ते हैं दोस्तों वीडियो के Post Match Analysis में। जो पहला सेट था, पहला सेट एकदम ज़बरदस्त हुआ। ऐसी बात नहीं है कि प्रदर्शन बढ़िया नहीं हुआ, प्रदर्शन Daniil Medvedev ने भी अच्छा किया था और दूसरे फेलिक्स तो अच्छा प्रदर्शन कर ही रहे थे शुरू के फर्स्ट टू सेट्स में। मेडवेडेव ने इस बार बहुत अच्छा प्रदर्शन किया, one one two two three three four four five five. उसके बाद मेडवेडेव ने सर्व भी तोड़ दी थी फेलिक्स की, बट फेलिक्स ने अगली ही बार जब Medvedev serve for the first set करे थे उनको सर्व ब्रेक कर दी और टाई ब्रेकर में ले आया। टाई ब्रेकर में उन्होंने दो बार मिनी ब्रेक की फेलिक्स ने और पहला सेट जीता सात छः से, टाई ब्रेकर जीता सात चार से। और सेकंड सेट में और ज़्यादा प्रदर्शन अच्छा किया। सेकंड सेट में उन्होंने आते ही Daniil Medvedev की सर्व तोड़ दी और one zero two zero three zero कर दिया। बहुत बढ़िया प्रदर्शन किया फेलिक्स ने और सेकंड सेट अपने नाम किया छः तीन से, क्योंकि उसके बाद मेडवेडेव भी अपनी सर्व पे होल्ड रखे, फेलिक्स भी होल्ड रखते रहे। सेकंड सेट छः तीन से नाम किया। थर्ड सेट Medvedev को किसी हालत में भी जीतना था, अन्यथा नहीं तो अगर वो नहीं जीते हैं तो फेलिक्स अगर ये जीत जाएंगे तो वो क्वालिफाई कर जाएंगे सेमीफाइनल की ओर, सिसिपास के साथ खेलेंगे सेमीफाइनल। बट Medvedev के दिमाग में कुछ और चल रहा था, Medvedev को पता था कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। Medvedev ने एकदम बिल्कुल वैसा ही किया, कोई भी थर्ड सेट में किसी की सर्व नहीं तोड़ पाया। One one two two three three four four five five six six ऐसा ही रहा। बट Daniil Medvedev ने टाई ब्रेकर में इस बार बहुत बढ़िया प्रदर्शन किया, ज़्यादा मिनी ब्रेक किए और जो टाई ब्रेकर है वो जीता सात दो से, तीसरा सेट जीता सात छः से और जो स्कोर हो गया वो हो गया Daniil Medvedev के नज़रिए से देखा जाए तो six seven three six seven six seven six से थर्ड वाला जो टाई ब्रेकर है वो जीते थे सेवन टू से, और फर्स्ट वाला टाई ब्रेकर वो हारे थे सिक्स सेवन से फोर सेवन से। सेवन तक मैक्सिमम मिनिमम पॉइंट लेने ही होते हैं टाई ब्रेकर में, इसलिए सेवन तक गए ही गए हैं। तो उसके बाद जो फोर्थ सेट हुआ, फोर्थ सेट में और थोड़ा बढ़िया प्रदर्शन आया, निखर के प्रदर्शन अच्छा करते रहे Daniil Medvedev और उन्होंने इस बार सर्विस ब्रेक कर दी फाइनली फेलिक्स की। शुरू में तो ब्रेक नहीं हुआ, one one two two three three four four five five six six तो ऐसे नहीं रहा। फाइव फाइव के बाद इस बार भी Daniil Medvedev ने फेलिक्स की सर्व तोड़ी जैसे उन्होंने फर्स्ट सेट में तोड़ी थी, और इस बार ऐसा नहीं हुआ कि फेलिक्स ने उनकी सर्व वापस से तोड़ दी जैसे उन्होंने लास्ट गेम में तोड़ दी थी। इस बार Daniil Medvedev ने अपनी सर्व पे होल्ड रख लिया लास्ट गेम में भी और सेट जीत लिया सात पाँच से। जो पांचवा सेट है वो था टाई ब्रेकर वाला सेट देखा जाए, क्योंकि दो दो सेट हो गए थे। अब जो ये सेट जीतता वो ही क्वालिफाई करता सेमीफाइनल में to play with Stefanos Tsitsipas in the Australian Open 2022 semifinal. और Daniil Medvedev ने ये भी बता दिया कि उनका प्रदर्शन वो बढ़िया करेंगे। उन्होंने one one game, two two game, three three game, four four game, fifth set में उन्होंने सर्व तोड़ दी फेलिक्स की और अपनी सर्व पे होल्ड रखा। ऐसी बात नहीं है फेलिक्स ने प्रदर्शन नहीं बढ़ी दिया, फेलिक्स के पास मौका भी था, ब्रेक पॉइंट हासिल किए उन्होंने, बट वो ब्रेक पॉइंट को फिफ्थ सेट में कन्वर्ट नहीं कर पाए। प्रदर्शन बढ़िया किया, इतना अच्छा वो लास्ट में क्रंच मोमेंट्स पे नहीं प्रदर्शन कर पाए और वो मैच और सेट लास्ट में हार गए। सेट हारे वो चार छः से और जो मैच है वो हारे दो तीन से। Daniil Medvedev पहले दो सेट हारने के बावजूद भी वो तीन सेट अल्ले जीत गए। Medvedev से भी क्वेश्चन भी पूछा गया कि आपने ये हाल में भी किया था, आप कैसे कर लेते हैं, क्योंकि Medvedev विंबलडन 2021 में भी क्वार्टर फाइनल में भी ये दो सेट डाउन थे और उसके बाद इन्होंने अच्छा प्रदर्शन करके अल्ले तीन सेट जीते थे। Medvedev का जो अब मैच होगा वो मैच होगा स्टेफनो सिसिपास के साथ। स्टेफनो सिसिपास के साथ मैच होने जा रहा है और जो Daniil Medvedev ने इस बार जो गलती की वो चाहेंगे नेक्स्ट मैच में नहीं गलती हो, क्योंकि इस बार उन्होंने एसीज इतने नहीं लिए जितने लेने चाहिए थे। और दूसरी ओर सिनर ने अच्छे एसीज दूसरी ओर फेलिक्स ने अच्छे एसिस लिए, ज़्यादा एसिस लिए और मेडवेडेव ने डबल फॉल्ट भी नाइन तक डबल फॉल्ट पहुंच गए और वो चाहेंगे कि ये डबल फॉल्ट कम हो क्योंकि स्टेफनो सिसिपास ज़्यादा हाई रैंक प्लेयर हो और ज़्यादा बढ़िया प्रदर्शन करने का मायदा रखते हैं as comparison to Jannik Sinner. But ऐसा नहीं है कि जानी जैनिक सिनर अच्छे नहीं थे या फेलिक्स अच्छे नहीं थे जो मेडवेडेव के साथ खेले थे या स्टेफनो सिसिपास के साथ खेले थे, but on a given day कोई भी किसी को आउट परफॉर्म कर जाता है, ये हमने अभी देखा ही है। कोई भी स्पोर्ट्स हो या टेनिस हो, क्रिकेट हो, वॉलीबॉल हो, बा, बास्केटबॉल हो, बैडमिंटन हो, एनी स्पोर्ट्स हो, तो कुछ भी हो सकता था। बट Daniil Medvedev ने प्रदर्शन अच्छा किया। अब Daniil Medvedev का 2021 का australian open सेमीफाइनल का रीमैच है। अब वो चाहेंगे प्रदर्शन अच्छा करे। जब उनसे पूछा भी तो उन्होंने यही बोला था कि वो चाहेंगे पिछली बार तो प्रदर्शन अच्छा किए बट इस बार इस बार भी वो चाहेंगे कि प्रदर्शन अच्छा हो। और दूसरी ओर उन्होंने बोला कि आप ये कैसा लगा, जो उनसे पूछा गया उन्होंने बोला मैं नोवाक जोकोविच से प्रेरणा लेता हूँ जो मैनी grand slam विजेता है, साथ में जो अदर grand slam विजेता है जैसे रोजर फेडरर हो गया, राफा नडाल हो गया, मैं उनसे भी बहुत पीछे हूँ बट उनसे मैं प्रेरणा लेता हूँ। तो वैसा ही है दोस्तों। आपको क्या लगता है कि Daniil Medvedev और स्टेफनो सिसिपास में से कौन जीतेगा? जो दोस्तों मुझे लगता है, मुझे लग रहा है कि स्टेफनो सिसिपास का पलड़ा थोड़ा कम भारी रहेगा और Daniil Medvedev का पलड़ा थोड़ा ज़्यादा भारी रहेगा और Daniil Medvedev आसानी से नहीं बट मैच वो जीत जाएंगे। मैक्सिमम ये चार सेट तक ही जाएगा, पाँच सेट तक नहीं जाएगा। दोस्तों अब अपनी राय ज़रूर देंगे कि ये चार सेट तक जाएगा, पाँच सेट तक जाएगा या कौन जीतेगा मैच, मेडवेडेव जीत सकते हैं या स्टेफनो सिसिपास जीतेंगे या सिसिपास जल्दी जीत जाएंगे या मेडवेडेव जल्दी जीत जाएंगे या कोई एपिक मैच मिल देखने को मिलेगा। और अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों वीडियो को कमेंट करना और ढेर सारा प्यार देते रहना। दोस्तों अब मिलेंगे फ्राइडे को, फ्राइडे को होने वाले हैं सेमीफाइनल्स, बढ़िया बढ़िया। नहीं तो ऐसा थर्सडे और फ्राइडे को होता था, इस बार australian open ने दोनों सेमीफाइनल फ्राइडे को रख दी हैं। तो दोस्तों अभी के लिए चलता हूँ, धन्यवाद।